हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में हम website को ओवरव्यू करेंगे। सो करंटली हमारा कॉफ़ी वाला जो प्रोजेक्ट है वो कम्प्लीटली हमारा कंप्लीट हो गया है, डन हो गया है, सारे के सारे सेक्शन से पेजेस से हमारे कंप्लीट हो गए। लेकिन आज के इस वीडियो में हम website का ओवरव्यू करेंगे। ओवरव्यू में हम ये करेंगे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि फॉन्ट का जो स्टाइल है, साइज है, वो सारा फिक्स हम हेडर फुटर्स के बारे में यहाँ पे फिक्स करेंगे, कंटेंट इशू फिक्स करेंगे, उसके बाद मार्जिन पैडिंग इशू फिक्स करेंगे। हम आपको बताएंगे कि हम इसी तरह से कैसे वेबसाइट्स को ओवरव्यू कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी website आती है, अगर आपको बोलते हैं कि वेबसाइट्स का ओवरव्यू करना है तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ओके, तो हम अभी क्या करेंगे कि हमें जितना ये वीडियो में हो सके उतना हम आपके बताने की ट्राई करेंगे कि एग्जैक्टली क्या करना होता है, पिक्सल परफेक्ट क्या होता है, उसके बाद ओवरव्यू क्या होता है, उसके बाद फॉन्ट साइज हम कैसे सेम टू सेम ऐड कर सकते हो। ओके, तो चलो अभी हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक करना, फॉलो करना और सब्सक्राइब करना। Let's video start. सो यहाँ पे अभी क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल फुटर से, सॉरी हेडर से स्टार्ट करेंगे। तो हेडर्स में हमें क्या करना है, पहले तो मेनू का ही चेक करना है। तो मेनू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखना है कि प्लेफेयर डिस्प्ले यूज किया है, फॉन्ट स्टाइल्स और मीडियम साइज है और फॉन्ट साइज है 14 पिक्सल्स। तो यहाँ पे हमारे टोटली फॉन्ट्स अलग ही है। तो यहाँ पे मेरे को अभी हेडर्स को एडिट एलिमेंटर्स करना है और उसके जैसे मेरे को सेम यहाँ पे फिक्स करना है। तो यहाँ पे अभी मैंने क्या किया कि हेडर्स को मैंने यहाँ पे एडिट एलिमेंटर्स किया फ्रंट एंड्स के ऊपर और इसके जैसे फॉन्ट्स क्रिएट करने की हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे अभी हमारा हेडर्स ओपन हो रहा है। सो, और उसके बाद जो मेनूज है, मेनू में भी सेम है, मीडियम साइज है और फॉन्ट पिक्सल्स है वो 14 पिक्सल्स है। और उसके बाद अबाउट अस है, कॉन्टेक्ट अस है, सारा के जितने भी फॉन्ट स्टाइल्स है वो 14 14 पिक्सल्स है। या सो यहाँ पे अभी हमें फुटर्स का, सॉरी हेडर्स का हमें यहाँ पे फॉन्ट साइज चेंज करना होगा। तो यहाँ पे अभी Figma में मैं चेक कर लेता हूँ कि यहाँ उसका जो फॉन्ट साइज है यहाँ पे 14 पिक्सल से, मीडियम से और प्लेफेयर से। तो यहाँ पे मेरे को क्लिक करना है, मेन मेनू के ऊपर स्टाइल्स में जाना है, स्टाइल्स में जाके यहाँ पे टाइपोग्राफी में जाना है, टाइपोग्राफी में यहाँ पे सर्च करना है प्लेफेयर, प्लेफेयर डिस्प्ले मेरे को यहाँ पे चेक करना है। ओके, प्लेफेयर डिस्प्ले। चलो ये हो गया। उसके बाद इसका जो फॉन्ट साइज है वो मेरे को यहाँ से मीडियम करना है, 500 पिक्सल मीडियम कर देता हूँ। और फॉन्ट साइज है 14 पिक्सल, सो यहाँ पे फॉन्ट साइज में 14 पिक्सल यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ। अभी एक बार पब्लिश कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि sign in and sign up, okay, उसका भी फॉन्ट साइज हम चेक करेंगे। यहाँ पे है सेम है, यहाँ पे फॉन्ट साइज है, यहाँ पे मीडियम से 14 पिक्सल है और फॉन्ट स्टाइल से यहाँ पे प्लेफेयर डिस्प्ले। तो यहाँ पे फॉन्ट फैमिली में यहाँ पे चेंज करूंगा, टाइपोग्राफी में जाऊंगा और यहाँ पे सर्च करूंगा Playfair display font styles, okay. ये वाला हमारा साइन इन बटन्स के लिए हो गया और साइन अप बटन्स के लिए भी यहाँ पे मेरे को सेम चीज यहाँ पे अप्लाई करनी है। रोबोटो है तो रोबोटो की जगह पे यहाँ पे आएगा font flare size display, okay, और उसका जो साइज है यहाँ पे 14 पिक्सल्स हमें सेट करना है और यहाँ पे भी मेरे को 14 पिक्सल्स सेट करना होगा। चलो तो एक बार हम क्या करेंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे। यहाँ पे नॉर्मल्स हो गए तो नॉर्मल्स की जगह पे यहाँ पे मीडियम्स कर देता हूँ। एक बार रिफ्रेश करके एक बार चेक कर लेते हेडर्स। मेन पेज यहाँ पे मैंने ओपन्स किया है हेडर्स का और यहाँ पे फ्रंट एड्स रहेगा ओपन्स, ओके नाइस। तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि जैसे हमें यहाँ पे Figma के अंदर जो सेटअप्स किया तो सेम चीज यहाँ पे हमारे हेडर्स के अंदर भी मैंने यहाँ पे सेट्स कर दिए। उसके बाद हम आएंगे अभी आ, उसका ओवरले कलर्स, ओके। तो ओवरले कलर्स के यहाँ पे ज़्यादा बैकग्राउंड से, तो यहाँ पे मैं उसका ओवरले करूँगा, ऑपेसिटी यहाँ पे मैं कुछ सेट करूँगा जिसकी वजह से हमें यहाँ पे प्रॉपर सेट लगे। तो यहाँ पे मैं उसको ट्रांसपेरेंट अगर करता हूँ, ओके, ट्रांसपेरेंट करके यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, रिफ्रेश, ओके, ट्रांसपेरेंट्स में यहाँ पे वाइट आ गया है, ओके, नो इश्यूज। तो यहाँ से जो कलर्स था वही कलर्स मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं उसको बैकग्राउंड ओवरले और ऑपेसिटी का यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ कलर्स। तो यहाँ पे कलर्स ऐड करूँगा, ओवरलेस, ओवरलेस हमारा रहेगा डार्क ब्राउनिश कलर्स दोनों में। उसके बाद इसकी ऑपेसिटी है, ऑपेसिटी मैं यहाँ से थोड़ा चेंज कर दूंगा, ओके। अभी एक बार हम चेक कर लेते हैं।
ओके नाइस परफेक्ट। अभी जो हेडर्स लग रहा है एकदम प्रॉपर लग रहा है, ब्लैक लग रहा है, उसके बाद बैनर्स इमेज है, नाइस। देन आफ्टर अभी हम क्या करेंगे कि इसका जो फॉन्ट साइज है, फॉन्ट स्टाइल से यहाँ पे मीडियम से और फॉन्ट साइज है 22 पिक्सल्स। ओके देन अभी मैं होम पेज को एडिट करूंगा, मेन एडिट एलिमेंटर्स। अभी मेरा हेडर्स कंप्लीट हो गया है तो हेडर्स को मैं यहाँ से क्लोज कर दे रहा हूँ और वर्क करेंगे हम मेन बैनर ऊपर, यानी कि मेन बैनर होम पेज के ऊपर वर्क स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे एडिट एलिमेंटर्स हो रहा है। उसके बाद इसका फॉन्ट स्टाइल तो मेरे को सेम ही लग रहा है, प्लेफेयर से फॉन्ट साइज 22 पिक्सल से, सेम चीज यहाँ पे शॉर्ट कंटेंट है 20 पिक्सल से। ओके तो पहले यहाँ पे मैं उसका चेंज कर दे रहा हूँ, font styles 22 pixels, okay and mediums. उसके बाद इसका फॉन्ट स्टाइल्स रहेगा 20 पिक्सल्स। ओके ऊपर वाला रहेगा 22 और नीचे वाला रहेगा 20 पिक्सल्स। यहाँ पे भी मैं यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ font family size Playfair display. Okay ये हो गया सेट। उसके बाद अभी बटन्स का भी मेरे को सेम करना है, बटन्स के ऊपर क्लिक करना है और उसका बटन का फॉन्ट साइज है 16 पिक्सल्स एंड फॉन्ट फैमिली प्लेफेयर्स। तो यहाँ पे मैं चेक करूँगा फॉन्ट फैमिलीज, यहाँ पे रोबोटो ऐड किया है तो यहाँ पे मैं प्लेफेयर ऐड कर दूंगा, प्लेफेयर्स, और यहाँ पे आएगा 16 पिक्सल्स मीडियम्स। ओके तो अभी मैंने क्या किया कि जो मैंने अभी कॉमन सेट कर दिया बटन्स, तो अभी आपको क्या करना है कि आपके थीम्स के अंदर जितने भी आपने बटन यूज किए होंगे सारे के सारे बटन्स की आपकी स्टाइल सेम होनी चाहिए। ओके जैसे कि आपकी कोई भी बटन्स की यहाँ पे स्टाइल्स अलग नहीं रहनी चाहिए, सेम ही रहनी चाहिए। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, कॉपी करूँगा और यहाँ पे जो बटन्स है बटन स्टाइल्स यहाँ पे मैं सेट कर दूंगा। जितने भी बटन्स है सारे बटन्स के ऊपर मैं यहाँ पे एक ही स्टाइल्स अप्लाई कर दूंगा, बटन स्टाइल्स। ओके तो एक ही बार हमें स्टाइल्स को ऐड करना है। ओके उसके बाद मैं यहाँ पे जितने भी बटन है बट सारे बटन्स के ऊपर यहाँ पे पेज स्टाइल्स कर दे रहा हूँ। ओके नाइस, पब्लिश। तो अभी हमारे होम पेज के चेंजेस हो गए। तो एक बार हम वापस चेक करेंगे हमारी वेबसाइट्स, क्योंकि अभी जैसे भी हमें फॉन्ट एक साइज दिखे, फॉन्ट स्टाइल्स एक सार का लगे, तो हमें क्या है कि website का लुक एंड फील भी हमें अच्छे से प्रॉपर लगता है। नहीं तो क्या होता था पहले कि फॉन्ट साइज अलग था हेडर्स का, उसके बाद बैनर्स का भी अलग था, तो उसकी वजह से हमारा लुक एंड फील प्रॉपर नहीं लग रहा था। तो अभी आप देख सकते हो कि हेडर्स और उसके बाद होम पेज बैनर्स एकदम प्रॉपरली हमें लुक एंड फील आ रहा है। तो इसी तरह से आप प्रोजेक्ट का ओवरव्यू कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट वाला है यहाँ पे टेक्स्ट तो मेरे को प्रॉपर लग रहा है, लेकिन कंटेंट जो टेक्स्ट है यहाँ पे नॉर्मल उसका मैं स्टाइल्स यहाँ पे चेंज कर दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अभी रोबोटो यूज किया है।
तो यहाँ से मेरे को जाना है टाइपोग्राफी में। टाइपोग्राफी में जाके यहाँ पे सिलेक्ट करना है प्लेफेयर्स डिस्प्ले। ओके, ये सेट हो गया। तो आपको वन बाय वन चेक करना है। website ओवरव्यू का मतलब ये है कि आपका टॉप स्पेसिंग प्रॉपर है कि नहीं, बॉटम स्पेसिंग प्रॉपर है कि नहीं, आपको वो चीज़ चेक करना है। सारे के सारे बटन्स जो है उसका स्टाइल्स प्रॉपर है कि नहीं, वो भी आपको चेंज करना है। ओके, कहीं पे आपका मिसिंग नहीं हो रहा है, वो भी आपको पूरा ध्यान देना है। ये चीज़ आपको यहाँ इस वीडियो में सीखनी है ज़रूरी। तो यहाँ पे मैं आपको जो बता रहा हूँ सेम चीज़ आप भी अपनी website डेवलप हो जाएगी तो उसमें आपको वही चीज़ सेम करनी होगी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत टेक्स्ट चेंज, यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज हो गया है। ओके राइट, देन उसके बाद यहाँ पे है वाई वी आर डिफरेंट, इसका भी मेरे को टेक्स्ट साइज है वो थोड़ा डिफरेंट लग रहा है, तो यहाँ पे भी मैं उसको टेक्स्ट साइज रोबोटो यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। टाइपोग्राफी में जाना है, टाइपोग्राफी में जाके यहाँ पे आपको प्ले फेयर सिलेक्ट करना है, प्ले फेयर्स आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, ये आपने सिलेक्ट कर दिया। ओके, उसके बाद सेम थिंग यहाँ पे आपने जो किया है वो यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे जाके उसको पेस्ट स्टाइल्स करना है। सॉरी, ये वाला, ये वाला जो है टेक्स्ट शॉर्ट कंटेंट, इसी को कॉपी करना है और ध्यान से आपको यहाँ पे जाके पेस्ट स्टाइल्स करना है। ओके, आ गया प्रॉपरली। उसके बाद सेम थिंग यहाँ पे पेस्ट स्टाइल्स करना है, पेस्ट स्टाइल्स करके उसको प्रॉपरली राइट साइड में देके फॉन्ट कलर वाइट कर देना है, इसी तरह से आ गया सेम टू सेम। तो एक ही बार क्या करना है आपको, एक ही बार सेक्शंस के अंदर चेंज करके देना है। उसके बाद आप हर बार चाहे जितने बार आपके टैक्स हो उसके ऊपर जस्ट आपको पेस्ट स्टाइल्स ही करना है, हर बार आपको नहीं करना है चेंजेस, राइट, इतना ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पे भी मैं करूँगा पेस्ट स्टाइल्स, ये हो गया पेस्ट स्टाइल्स पब्लिश। ओके, तो इसी तरह से हम वेबसाइट्स का ओवरव्यू कर सकते हैं। अभी मेरा टेस्टिमोनियल वाला जो सेक्शन है यहाँ पे प्रॉपरली ये न्यू सेक्शंस बनाया है, हम Figma से पूरा डिफरेंट ही किया है। उसके बाद बैनर वाला सेक्शंस भी एकदम लुक एंड फील से। तो एक बार हम website के ओवरव्यू करते और एक बार हम बात करते कि कौन सा सेक्शन हमें कैसे बनाया है। वापस मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ इसी वीडियो में। एक बार पेज लोड हो जाने दो, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे सारा बताता हूँ।
चलो ये वाला होम पेज हो गया, फाइंस। उसके बाद about us sections, coffee styles, ये वाला जो सेक्शन है नॉर्मल आपको यहाँ पे बटन चेंज कर देना है सीएसएस से। नॉर्मल एक क्लास ऐड करना है ये वाले सेक्शंस के अंदर, और यहाँ पे जो आपने जो मैंने जो स्टाइल्स किए है वो स्टाइल आपको यहाँ पे बटन्स के लिए करना है, वो आपके लिए है। उसके बाद why we are section like that service sections एकदम प्रॉपरली है, कोई यहाँ पे कोई इश्यूज नहीं है। लेयर्स इमेज भी यहाँ पे प्रॉपरली है। उसके बाद बैनर इमेज भी यहाँ पे मेरे को लुक एंड फील लग रहा है, टेस्टिमोनियल सेक्शन से। एंड यहाँ पे जो है टैक्स नॉर्मली यहाँ पे मैंने फॉर्म्स यूज किया है, वो आपको इनलाइंस करना होगा। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा तीस मिनट लगेगा, लेकिन मैं यहाँ पे ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर रहा हूँ मेरा, सो, इसकी वजह से यहाँ पे मैं उसको छोड़ दिया है, ऐसा बना के एज अ स्ट्रक्चर बना के मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है। वर्क मेरा कंप्लीट ही है, बट आपको मैं पूरा गाइडेंस दे दिया है कि कहाँ पे कैसे यूज़ करना है, कौन सा कॉलम स्ट्रक्चर यूज़ करना है। पहले मैंने यहाँ पे यूज़ किया था, लेकिन उसमें क्या था कि कुछ हमारे इमेज जो है साइट्स की वो प्रॉपर नहीं आ रही थी, तो उसकी वजह से हमने वापस लेआउट चेंज किया। ओके, तो अभी मैंने आपको पूरा कंप्लीट ये प्रोजेक्ट हमारा यहाँ पे फिनिश हो गया है, कॉफ़ी का प्रोजेक्ट। ओके, तो आपको ये प्रोजेक्ट बनाते समय, कोई डेवलप करते समय आपको कोई क्वेश्चंस हो, कोई क्वेरी हो तो मेरे को कमेंट में ज़रूर बताए, तो मैं उसके ऊपर आपको नया वीडियो बना के समझा दूंगा कि भाई आपको क्या करना है, कैसे करना है, कैसे गाइडेंस करना है, कौन सा सेक्शन यूज करना है। ओके, पूरा मैं आपको वहाँ पे कंसल्टिंग्स करूंगा। लेकिन आपको ये वाला सेक्शंस, ये वाला थीम्स, कोई भी थीम्स आप बनाते हो तो मेरे को एक बार जरूर आप कमेंट में बताना कि सर यहाँ पे ये वाला इश्यूज है तो हम कैसे सॉल्व करें। तो अभी अभी मेन चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंस, मैंने आपको एक चीज़ मेरे को यहाँ पे बोलनी थी कि यहाँ पे अभी हमारे Figma प्रोजेक्ट यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो गए, राइट। ये मेरा यूट्यूब स्टूडियोज है, यहाँ पे आप अच्छे से लर्न कर सकते हो WordPress के। और यहाँ पे Figma वाले जो प्रोजेक्ट है मेरे, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ Figma to WordPress design. Okay, यहाँ पे टोटल हमारे तीन प्रोजेक्ट है। तो अभी मैं यही बोलना चाहता हूँ कि आपको अगर कोई भी क्वेश्चंस हो कमेंट में बताओ, इसके ऊपर मैं यहाँ पे एक कैटेगरी बनाने वाला हूँ। Okay, your questions and my answers, इस टाइप से हम वीडियो बनाएंगे और आपको एक्सप्लेन करेंगे। एक्चुअली क्या होगा कि जो भी आपको इश्यूज होगा वो इशू मेरे को कमेंट में बताना, फिर मैं आपको वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि ये चीज़ यहाँ पे सेट करना होगा, वो चीज़ यहाँ पे सेट करना होगा, एक्स वाई जेड। ओके, यानी कि आपको क्या होगा कि पूरा आपको पता चलेगा। आप चाहे कितने बार भी आप वो वीडियो देख सकते हो। कॉल में कैसा रहता है कि एक बार आप कॉल करोगे तो वापस भूल जाओगे दूसरे दिन, वीडियो आप नहीं भूल सकते हो। आप वीडियो दिन में दस बार भी आप देख सकते हो, राइट। तो उसके लिए मैं आपके लिए फुल हेल्प करूंगा और वीडियो क्रिएट करूंगा।
तो गाइस तो ये वीडियो, ये वाला प्रोजेक्ट है हमारा लास्ट प्रोजेक्ट था Figma में। उसके बाद हम न्यू प्रोजेक्ट लाएंगे, न्यू प्रोजेक्ट हम रिसर्च करेंगे, ओके, कि आप कितना लर्न कर सकते हो WordPress में, कितना डीप है, बहुत सारा डीप है WordPress में। WordPress में ऐसा नहीं है कि भाई तीस मिनट में website बन जाती है, वन आवर्स में website बन जाती है, एक कलाक में website बन जाती है, ओके, एक घंटे में website बन जाती है, ऐसा कुछ नहीं। WordPress में आप देख ही रहे हो कि हम इतने टाइम से प्रोजेक्ट करते आ रहे हैं तो हमें कितना प्रोजेक्ट में कितना टाइम लगता है, राइट। अभी हमने जस्ट ओवरव्यू किया तो आपको पता ही होगा कितना टाइम लगा। तो पूरा चीज़ पूरा ध्यान से और डीप से देखना होता है, तब जाके आप एक अच्छे लेवल पे WordPress डेवलपर बन सकते हो, राइट। तो आज के वीडियो में इतना ही है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। Thank you so much.